Hello everyone, welcome to the study with Mayank. मैं हूं आपका मयंक। हम लोगों की यहाँ पर क्लास एट की old NCERT world geography चल रही है। आज आपका इसी क्रम में चैप्टर नंबर 11 है। यहाँ पर हम लोग चीन और जापान के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखते हैं मैं क्या-क्या डिस्कस करना है यहाँ पर। तो सबसे पहले बात करते हैं china की। जैसा कि आपके सामने यहाँ पर एशिया का मैप दिया गया है, china जो है एशिया महाद्वीप का एक पूर्वी देश है, यानी पूर्व में अवस्थित एक देश है। आकार की दृष्टि से अगर हम देखें तो आकार की दृष्टि से चीन जो है संसार का चौथा सबसे बड़ा देश है। देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हैं, पहले स्थान पर जो है रूस आता है, रसिया का स्थान जो है पहला है। रसिया के बाद सेकंड नंबर पर जो है कनाडा का नंबर आता है और थर्ड नंबर पर जो है यूएसए आता है। तो आकार की दृष्टि से china जो है संसार का चौथा बड़ा देश है। आपको कई किताबों में ऐसा लिखा देखने, देखने को मिलेगा कि कई किताबों में china को तीसरे स्थान पर रखा गया है और जबकि यूएसए को चौथे स्थान पर रखा गया है। देखिए, china जैसा कि आप लोग जानते हैं, china अपनी विस्तारवादी नीतियों की वजह से कई देशों के क्षेत्रों पर अपना अधिकार जताता है। इसी वजह से china ऐसा दावा करता है कि उसके पास यूएसए से ज़्यादा जमीन है। लेकिन वर्तमान के परिप्रेक्ष्य में देखें तो वर्तमान में अभी china जो है चौथे स्थान पर आता है, जबकि यूएसए क्षेत्रफल के मामले में तीसरे स्थान पर आता है। तो ये बात मैंने यहाँ पे स्पष्ट कर दी है। अगर आप कहीं किताब में तीसरे स्थान पर देखें तो समझ जाइए वो गलत है। वर्तमान में china जो है चौथे स्थान पर है और यूएसए जो है तीसरे स्थान पर है। इसके अक्षांशीय विस्तार की बात करें तो यह देश लगभग 18 डिग्री से 56 डिग्री उत्तरी अक्षांशों, यानी 18 डिग्री यहाँ से लेकर यहाँ तक, 18 डिग्री से लेकर 56 डिग्री उत्तरी अक्षांशों और 72 डिग्री पूर्वी से लेकर 135 डिग्री पूर्वी देशांतरों के मध्य स्थित है। यानी यहाँ से 72 डिग्री पूर्वी से लेकर 135 डिग्री पूर्वी देशांतरों के मध्य इसका विस्तार है। china की सीमाएं जो हैं 14 देशों के साथ लगती हैं। ये 14 देश कौन-कौन से हैं? इनमें उत्तर कोरिया, रूस, Mongolia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan, Afghanistan, Pakistan, Bharat, Nepal, Bhutan, Myanmar, Laos और वियतनाम शामिल हैं। देखिए, एक बार मैं आपको मैप पर दिखा दे रहा हूं बारी बारी से इन सभी देशों को। सबसे पहले बात करेंगे यहाँ पर नॉर्थ कोरिया की। तो देखिए, यहाँ पर नॉर्थ कोरिया जो है china के उत्तर पूर्व में अवस्थित है। ऊपर की तरफ देखें तो ऊपर की तरफ उत्तर में रसिया है, मंगोलिया है, फिर इधर आ जाएंगे तो इधर कजाकिस्तान है, फिर किर्गिस्तान आ जाएगा, फिर ताजिकिस्तान है। ये आप देख पा रहे हैं, ये हल्का सा जो बॉर्डर लग रहा है ये अफगानिस्तान का बॉर्डर है। फिर यहाँ पे पाकिस्तान आ जाएगा और ये वाला हिस्सा आप देख ही रहे हैं, ये इंडिया आ जाएगा। इधर नेपाल है, ये वाला भूटान है, भूटान के बाद इस साइड में म्यांमार आ जाएगा, म्यांमार के बाद आप देख पा रहे हो नीचे की तरफ लाओस है और फिर वियतनाम है। तो ऐसे करके 14 देशों की सीमाएं china के साथ लगती हैं। भौतिक लक्षणों की बात करें तो china की अगर हम बात करें तो यहाँ के भौतिक लक्षणों में सबसे अधिक प्रधानता ऊंचे पर्वतों की और पठारों की है, जो कि कुल भूमि के पांचवें भाग पर फैले हुए हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर, यहाँ की भूमि पर पहाड़ और पठार सबसे ज़्यादा हैं। भूमि की बात करें तो भूमि के केवल 15% भाग पर मैदान है और बाद बाकी भूभाग पर पहाड़ियां और कम ऊंचे पठार हैं। यानी कहने का मतलब यह है कि यहाँ पर केवल और केवल 15% भाग ही मैदानी है, बाद बाकी जो 80% भाग है उस पर या तो पठार है या फिर पहाड़ियां हैं।
चीन की जो भूआकृति है तो इसकी तुलना हम लोग तीन अर्धवृत्तीय सोपानों से कर सकते हैं, जो क्रम से पश्चिम से पूर्व की ओर नीचे होते जाते हैं। यानी हमने इसको तीन पार्टों में डिवाइड कर लिया, तीन कौन कौन से पार्ट हैं। तो सबसे पहले इसका पहला सोपान हम देखेंगे। पहला सोपान है अर्थात इसका जो पश्चिमी भाग है ये पर्वतीय है और बीहड़ है। देखिए पश्चिमी वाला भाग, ये वाले भाग की बात हो रही है। यहाँ पर मैंने वही मैप लगाया है जो आपकी किताब में मैप है। तो ये पश्चिमी वाला भाग है। तो पश्चिमी भाग जो है पर्वतीय है और बीहड़ है। इसमें बर्फ से ढके हुए शिखरों और हिमालयों वाली ऊंची ऊंची पर्वत श्रेणियां इसमें हैं, जैसे कि कैलाश श्रेणी है, क्युनलुन श्रेणी है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे क्युनलुन पर्वतमाला है, इधर फिर कैलाश श्रेणी है इस साइड में। तो ये सब जो पर्वतमालाएं हैं इस क्षेत्र में मौजूद हैं। तिब्बत, तिब्बत को जो है चाइनीज भाषा में जिनजियांग कहते हैं। तो तिब्बत इन पर्वत श्रेणियों के मध्य स्थित है और तिब्बत के बारे में आप लोग जानते ही होंगे, तिब्बत का पठार है। तो तिब्बत का पठार, पठार जो है संसार का सबसे बड़ा पठार है। इसकी जो औसत ऊंचाई है वो 4000 मीटर के करीब है। इसके बाद बात करते हैं आंतरिक वाले भाग की। तो ये वाला जो सेकंड वाला भाग है, ये वाला जो पार्ट है इसकी बात हो रही है, यहाँ पे आंतरिक वाले भाग की बात हो रही है, इस वाले पार्ट की बात, बात हो रही है। तो आंतरिक मंगोलिया, लोएस, यूनान, यूनान को यहाँ पर गुइझाओ भी कहा जाता है, तो यूनान पठार और तारिम तथा सिचुआन द्रोणियाँ दूसरे सोपान का निर्माण करते हैं। इनकी जो औसत ऊंचाई है वो 1000 से लेकर 2000 मीटर के बीच में है। तकला मकान का जो ठंडा रेगिस्तान, ठंडा और सुनसान रेगिस्तान, ये तारिम बेसिन में स्थित है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर जो है तकला मकान, ये तारिम बेसिन आप देख पा रहे हैं ये वाला, तो इसी में ही तारिम बेसिन में ही यहाँ पर तकला मकान का ठंडा और सुनसान रेगिस्तान मौजूद है। लोएस पठार जो है, लोएस पठार वो भी यहीं पर मौजूद है। तो लोएस पठार जो है ये आप देख पा रहे हैं, ये लोएस पठार है। तो लोएस पठार जो है बहुत बारीक कणों वाली पीली मिट्टी से बना है, जिसे लोएस कहते हैं, और इसी वजह से इसका नाम लोएस पड़ा है, लोएस का पठार पड़ा है, क्योंकि ये पीली मिट्टी से बना हुआ है, बारीक पीली मिट्टी से बना हुआ है, इसी वजह से इसको जो है लोएस का पठार भी कहा जाता है। लोएस पठार का निर्माण कैसे हुआ है वो यहाँ पे बताई गई है प्रक्रिया कि आंतरिक मरुस्थलीय भाग से शीतकाल में जो आने वाली पवनें हैं उनके द्वारा यहाँ पर लगातार मिट्टी का जमाव किया गया है और उसी जमाव की वजह से ये पठार यहाँ पे तैयार हुआ है। अब बात करते हैं चीन के पूर्वी वाले भाग की, यानी इस वाले पार्ट की बात करेंगे, ये पूर्वी वाला भाग है। तो चीन का जो पूर्वी भाग विशाल हिंगन, ताइकांग और वूसान पर्वत श्रेणियों के सिरे से समुद्र तट तक ये विस्तृत है, जो कि तीसरे सोपान का निर्माण करता है। यानी यहाँ पर जो है पूर्वी भाग में भी विशाल पर्वत श्रेणियां हैं जिनमें हिंगन है, ताइकांग है और वूसान पर्वत श्रेणियां हैं। तो ये यहाँ से लेकर कहाँ तक, समुद्र तट तक ये विस्तृत है। इसके अंतर्गत ही हुआंगी, इसके अंतर्गत आप देख पा रहे होंगे हुआंगी, चांगजियांग और जिजियांग नदियों की घाटियां सम्मिलित हैं। देखिए चांगजियांग नदी को यांगत्ज़ी नदी बोला जाता है और हुआंगी नदी को जो है येलो रिवर भी कहा जाता है, पीली नदी भी कहा जाता है। तो ये भी नदी घाट द्रोणियां भी इसमें शामिल हैं। इन नदी द्रोणियों के बीच बीच में पहाड़ियां फैली हुई हैं। इनके बीच में जो मैदान वगैरह है उसकी औसत ऊंचाई यहाँ पे बताई गई है। इसकी औसत ऊंचाई 500 मीटर से लेकर 1000 मीटर के बीच में है।
अब यहाँ पर नदियों के बारे में कुछ कुछ जानकारी दी गई है। इसके जो पश्चिमी भाग है, प्लेटू ऑफ तिब्बत जिसे कहा जाता है, तिब्बत का पठार, तो तिब्बत के पश्चिमी क्षेत्र से यहाँ पर वैसे तो अनेक नदियाँ निकलती हैं, लेकिन यहाँ पर तीन बड़ी नदियाँ यहाँ से निकलती हैं। इन तीन बड़ी नदियों में कौन कौन सी नदियाँ हैं? सिंधु है, सतलुज है और सांगपो। देखिए सांगपो को भारत में ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है और वहीं बांग्लादेश में इसको जमुना के नाम से जाना जाता है। तो इनका उद्गम स्थल एक दूसरे के बहुत पास ही होता है, यानी तिब्बत के पठार से ही तीनों निकलती हैं और इनका उद्गम स्थल भी बहुत पास पास में ही है। सिंधु और सतलुज नदी जो है ये पश्चिम की ओर बहती हैं। सिंधु और सतलुज जो है पश्चिम की ओर बहती हुई भारत में प्रवेश करती हैं। वहीं सांगपो जो है ये पूर्व की ओर बहती है पहले, और पूर्व की ओर बहने के बाद बाद में दक्षिण की ओर मुड़ जाती है और भारत में प्रवेश करके फिर ये बांग्लादेश में चली जाती है, जैसा कि आप इसके बारे में जानते हैं। तो यहाँ पर बताया गया सिंधु और सतलुज जो है पश्चिम की ओर बहती हैं, जबकि सांगपो जो है, सांगपो यानी कि ब्रह्मपुत्र नदी जो है पूर्व की ओर बहती हुई दक्षिण में मुड़कर भारत में प्रवेश करती है और अंत में ये बांग्लादेश में प्रवेश कर जाती है। ये तीनों नदियां हिमालय पर्वत को पार करने पर गहरे महाखंड बनाती हैं और विभिन्न स्थानों पर भारत में ये प्रवेश करती हैं। सालवीन और मीकांग नदियां तिब्बत पठार के पूर्वी भाग से निकलती हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये वाला जो पार्ट है तिब्बत का पठार है, तिब्बत पठार का पूर्वी भाग ये वाला भाग है। तो यहाँ से मेकांग नदी निकल रही है और यहीं से सालवीन नदी निकल रही है। तो ये दोनों नदियां बहती हुई दक्षिण पूर्व एशिया के देशों में चली जाती हैं। जिजियांग, चांगजियांग जिसको यांगतची नदी भी कहा जाता है, और हुआंगी जिसको पीली नदी या फिर येलो रिवर कहा जाता है, तो ये नदियां चीन में होकर पूर्व की ओर बहती हुई अपना जल प्रशांत महासागर में गिराती हैं। यानी कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये यांगतची नदी है या फिर जिसको चांगजियांग रिवर कहा जाता है, तो ये अपना जल प्रशांत महासागर में गिरा रही है। यहाँ पर जो हुआंगू नदी है जिसको येलो रिवर भी कहा जाता है, ये भी अपना जल जो है प्रशांत महासागर में गिरा रही है। इनमें से जो जजियांग घाटी है, जजियांग नदी की जो घाटी है ये सबसे बड़ी है। जजियांग नदी की घाटी सिंचाई और नौका वहन के लिए सबसे उपयोगी भी है। हुआंगी जिसको येलो रिवर कहा जाता है, हुआंगी उत्तरी चीन को सिंचित करती है और बहुत बड़ी मात्रा में ये अपने साथ पीली गाद या सिल्ट बहाकर ले जाती है। देखिए जो हुआंगी नदी है या येलो रिवर जो है ये लोएस के पठार के आसपास से बहती है, तो लोएस के पठार के आसपास से बहने की वजह से ये अपने साथ बहुत बड़ी मात्रा में गाद या सिल्ट को बहाकर ले जाती है। संसार में सबसे ज़्यादा सिल्ट को बहाकर ले जाने के मामले में हुआंगी नदी पहले स्थान पर आती है। हुआंगी नदी की बात बताई गई है कि हुआंगी नदी की घाटी में गाद के जमाव की वजह से यह नदी जो है अपनी धारा अक्सर बदल लिया करती है। यानी जब इस नदी की घाटी में सिल्ट वगैरह जमा हो जाती है, जब इसके या अंदर जो है घाटी में सिल्ट वगैरह जमा हो जाती है, तो उसकी वजह से इसका जो तल है उथला हो जाता है। तल के उथला होने की वजह से यह नदी जो है अपनी धारा बदल देती है। इसी वजह से आसपास के क्षेत्रों में बाढ़ आ जाती है। अब है जलवायु और प्राकृतिक वनस्पति। आपके सामने यहाँ पर china का मैप दिया गया है। अगर आप china को ग्लोब पर देखें या बड़े मैप पर देखें, विश्व के मैप में देखें, तो आप ये पाएंगे china के दक्षिण भाग से यहाँ से कर्क रेखा होकर गुजर रही है।
और china का जो उत्तरी वाला भाग है, यानी ऊपर वाला जो भाग, ये वाला जो भाग है, ये शीतोष्ण कटिबंध में पड़ जाता है। तो इसी वजह से उत्तरी वाले भाग में अत्यधिक ठंड पड़ती है। तो यहाँ पे बताया गया है कि दक्षिण से उत्तर की ओर बढ़ने पर तापमान कम होता जाता है, यानी जैसे जैसे दक्षिण से आप उत्तर की ओर बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे तापमान में गिरावट देखने को मिलती है। वर्षा मुख्य रूप से ग्रीष्म ऋतु में होती है, गर्मी के ऋतु में होती है और ये दक्षिण पूर्वी मानसूनों से वर्षा प्राप्त होती है। वर्षा की मात्रा जो है दक्षिण से उत्तर की ओर, दक्षिण से उत्तर की ओर वर्षा की मात्रा और पूर्व से पश्चिम की ओर वर्षा की मात्रा जो है घटती जाती है। फलस्वरूप दक्षिण और दक्षिण पूर्व में ग्रीष्म ऋतु में गर्म और आर्द्र होती है और शीत ऋतु मृदुल होती है। यानी ये जो पार्ट है, दक्षिण वाला पार्ट यानी ये वाला पार्ट और दक्षिण पूर्व वाला पार्ट ये वाला पार्ट, चूंकि यहाँ से आप देख पा रहे होंगे दक्षिण से कर्क रेखा भी जा रही है, कर्क रेखा के गुजरने की वजह से यहाँ पे अच्छी खासी वर्षा भी प्राप्त होती है। और यहाँ पर जो है गर्मी की जो सीजन है, गर्मी की सीजन में बहुत ज़्यादा गर्मी भी पड़ती है, बहुत ज़्यादा बारिश भी होती है, लेकिन सर्दियाँ यहाँ पर मृदुल होती हैं, सर्दियाँ बहुत ज़्यादा कठोर नहीं होती हैं और वार्षिक वर्षा भी यहाँ पर अत्यधिक प्राप्त होती है। अब इसके उत्तर में, उत्तर में मतलब यानी इसके साइड में यहाँ पे चांगजियांग जो नदी है इसकी द्रोणी की बात हो रही है, तो इसके उत्तर में चांगजियांग की द्रोणी में ग्रीष्म ऋतु जो है उष्ण यानी गर्म और आर्द्र होती है, लेकिन शीत ऋतु जो है शीतल होती है। यहाँ पर जो वार्षिक वर्षा की मात्रा है ये मध्यम होती है, यानी यहाँ पे वार्षिक वर्षा दक्षिण की तुलना में थोड़ी सी कम होती है। अब बात करते हैं उत्तरी वाले भाग की, यानी इस वाले पार्ट की बात करते हैं, तो उत्तरी भागों में ग्रीष्म ऋतु उष्ण गर्म होती है और शीत ऋतु बहुत ज़्यादा ठंडी होती है, क्योंकि उत्तर की ओर से आने वाली जो साइबेरिया की जो ठंडी पवनें हैं उनकी वजह से यहाँ पर उत्तरी भाग में बहुत ज़्यादा सर्दी पड़ती है और यहाँ पर वार्षिक वर्षा जो है बहुत ज़्यादा कम होती है। प्राकृतिक संसाधन और आर्थिक क्रियाएं। देखिए जैसा कि अभी हम पढ़ चुके हैं कि china के केवल पंद्रह प्रतिशत भाग पर मैदान है और बाद बाकी पचासी प्रतिशत भाग पर जो है पर्वत और पठार हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि यहाँ पर खेती योग्य जमीन की कमी है। फलस्वरूप बहुत से स्थानों पर पहाड़ी ढालों को सीढ़ीनुमा खेतों में कन्वर्ट कर दिया गया है ताकि लोगों की जो खाद्यान्न की ज़रूरतें हैं वो पूरी की जा सकें। चीन की बात करें तो china चाहे टेक्नोलॉजी में कितना भी आगे हो, लेकिन यहाँ की अधिकांश जनसंख्या अभी भी खेतिहर है, यानी वो भी अभी भी खेती के कार्यों में लगी हुई है। चीन मूलतः खेतिहर देश है। चीनी कृषक जो हैं चार हज़ार साल से भी अधिक समय से गहन कृषि और उद्यान कृषि करते आ रहे हैं, यानी इनके पास खेती करने का एक लंबा अनुभव है। दक्षिण और मध्य चीन में चावल प्रमुख फसल है। दक्षिण का मतलब ये वाला पार्ट हो गया और मध्य का मतलब ये वाला पार्ट हो गया, तो दक्षिण और मध्य चीन में चावल प्रमुख फसल है। इसके अलावा उत्तरी चीन में गेहूं, सोयाबीन, ज्वार, बाजरा उपजाए जाते हैं। उत्तरी चीन का मतलब ये वाला जो पार्ट है, यहाँ पर जो है गेहूं, सोयाबीन, ज्वार, बाजरा उपजाए जाते हैं। नकदी फसलों की बात करें तो नकदी फसलों में रेशम, कपास और तंबाकू यहाँ पर उपजाए जाते हैं। रेशम और चाय के लिए चीन जो है वर्ल्ड में फेमस है। इसके अलावा जो china के लोग हैं वो सुअर, मुर्गी और बतखें जो हैं चीन में जानवरों और पक्षियों के रूप में हर स्थान पर ये पाले जाते हैं। वहीं जो शुष्क घास भूमियाँ हैं, शुष्क घास भूमियों में घोड़े, ऊंट, भेड़ और बकरियों को मांस और दुग्ध वगैरह के लिए पाला जाता है।
चीन के खनिज संसाधनों की बात करें तो चीन जो है अनेक खनिजों जैसे कि कोयला, लौह अयस्क, टिन और टंगस्टन के मामले में धनी है। उत्तरी चीन के अधिकतर राज्यों में कोयला क्षेत्र है। उत्तरी चीन से आता है ये वाला पार्ट, तो यहाँ के अधिकतर राज्यों में कोयला क्षेत्र है। इनमें सबसे बड़े क्षेत्र हेबेई, सांगसी, शानडोंग और जिलिन प्रमुख हैं। हेबेई, सांगसी और शानडोंग में जो है एंथ्रासाइट कोयले के भंडार हैं। इसके अलावा यहाँ पर लौह अयस्क के भी अपार भंडार हैं। वहीं गली, डकांग और कारामे में तटीय तेल क्षेत्र हैं। प्राकृतिक गैस जो है कैंटन और सिचुआन राज्य में मिलती है, यानी प्राकृतिक गैस यहाँ पर कैंटन और सिचुआन राज्य में मिलती है। संघाई देश का सबसे बड़ा सूती वस्त्र उद्योग केंद्र होने के साथ साथ सबसे बड़ा पत्तन भी है, यानी संघाई जो है सबसे बड़ा सूती वस्त्र उद्योग का केंद्र भी है। इसके अलावा सबसे बड़ा जो है पत्तन भी है। देखिए ये पूर्वी किनारे पर संघाई है, यहाँ पर आप देख पा रहे हैं संघाई है। चीन को सोयाबीन और चाय की जन्मभूमि के रूप में जाना जाता है। ऐसा माना जाता है कि सोयाबीन और चाय का जो जन्म है वो चाइना में ही हुआ है। इसके अलावा कागज, रेशम और बारूद का जनक भी इसे कहा जाता है, यानी कागज, रेशम और बारूद का आविष्कार जो है ये भी चाइना में ही हुआ था और चाइना से निकलकर ये पूरे विश्व में पहुंचा। बीजिंग जो है चीन की राजधानी है। चीन की राजधानी होने के साथ साथ यह जलपोत निर्माण और वस्त्र निर्माण का भी प्रमुख केंद्र है। यहाँ की नदी डेल्टा क्षेत्र विश्व का सबसे बड़ा शहरी क्षेत्र बन चुका है। ताइवान, देखिए ताइवान ये रहा फार्मोसा द्वीप पर, ये ताइवान है जो कि चीन के दक्षिण पूर्व में अवस्थित है। ताइवान जिसे चीन अपने अधिकार क्षेत्र में बताता है, ये फार्मोसा द्वीप पर स्थित है। चाइना के अन्य महत्वपूर्ण नगरों की बात करें तो तियानजिन, सनयांग, वुहान और गुआंगझाऊ जिसको कैंटन कहा जाता है, ये यहाँ के प्रमुख अन्य नगर हैं। अब है जापान। तो जापान जो है एशिया की मुख्य भूमि के पूर्व में प्रशांत महासागर में स्थित एक देश है। जापानी भाषा में इसे निप्पॉन कहते हैं और निप्पॉन का अर्थ होता है सूर्योदय का देश। तो जापान को जो है सूर्योदय का देश, भूकंपों का देश। देखिए जापान जो है प्रशांत महासागर की रिंग ऑफ फायर बेल्ट का हिस्सा है। रिंग ऑफ फायर बेल्ट जो है ज्वालामुखियों की एक श्रृंखला है। तो ज्वालामुखी उद्गार होने की वजह से इस श्रृंखला के आसपास के जो क्षेत्र हैं उनमें अधिकांश समय में भूकंप आते रहते हैं। क्योंकि जापान भी इसी का पार्ट है, इसी वजह से जापान में भी अधिकांश समय भूकंप आते रहते हैं। तो इसी वजह से जापान को भूकंपों का देश भी कहा जाता है और जापान को पूर्व का ग्रेट ब्रिटेन कहा जाता है। देखिए जैसा कि हम सब लोग जानते हैं दुनिया के सबसे विकसित देशों में जापान की गिनती होती है। जापान की टेक्नोलॉजी चाहे जापान की जो भी अर्थव्यवस्था हो दुनिया के टॉप टेन में काउंट की जाती है। इसी वजह से जापान को जो है पूर्व का ग्रेट ब्रिटेन भी कहा जाता है। जापान देश एक द्वीप समूह है जिसके द्वीप जो है धनुषाकार में फैले हुए हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं धनुष के आकार में द्वीप यहाँ के फैले हुए हैं। उत्तर से दक्षिण की ओर इनकी जो लंबाई है लगभग अड़तीस सौ किलोमीटर से कुछ अधिक लंबाई में ये विस्तृत है द्वीप। जापान के पास लगभग पैंतीस सौ द्वीप हैं। इन जापान लगभग पैंतीस सौ द्वीपों का देश है। हालांकि इनमें से केवल चार द्वीप जो है वो मुख्य हैं। तो चार द्वीप कौन कौन से हैं? क्षेत्रफल के आधार पर अवरोही क्रम में इनका क्रम है होन्सु, होकाइडो, क्यूशु, शिकोकू, ये चार प्रमुख द्वीप हैं।
अगर उत्तर से दक्षिण के क्रम में देखें, उत्तर से दक्षिण के क्रम में सबसे पहले होकाइडो पड़ेगा, फिर यहाँ पर ये होन्सू है, फिर नीचे की तरफ यहाँ पर आप देखेंगे इधर ये शिकोकू पड़ता है और फिर नीचे जो है क्यूशू है। देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है और कई बार पीसीएस एग्जाम में पूछा गया है, इनका क्रम पीसीएस एग्जाम में पूछा गया है। तो आपको उत्तर से दक्षिण इनका क्रम और इनका अवरोही या आरोही क्रम आपको पता होना चाहिए कि इनमें सबसे छोटा द्वीप कौन सा है, सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है। भौतिक लक्षण, जापान द्वीप समूह में यहाँ पर पर्वत जो हैं वो रीढ़ की हड्डी की भांति यहाँ की कुल भूमि के बहत्तर प्रतिशत भाग पर फैले हुए हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि यहाँ के चारों द्वीपों पर यहाँ की दो तिहाई से अधिक जो भूमि है वो पर्वतीय है और यहाँ के जो पर्वत हैं अधिकतर पर्वत जो हैं ज्वालामुखी के द्वारा बने हुए हैं। जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया था, जापान जो है प्रशांत महासागर के रिंग ऑफ फायर वाले जोन में पड़ता है, इसी वजह से यहाँ पर जो अधिकतर पर्वत हैं वो ज्वालामुखी पर्वत हैं। इनमें से सबसे अधिक प्रसिद्ध टोक्यो के निकट सुसुप्त ज्वालामुखी फ्यूजियामा है। देखिए ये माउंट फ्यूजियामा है जो कि होन्सू द्वीप पर अवस्थित है और इसमें 1707 के बाद से कोई उद्भेदन नहीं हुआ है, यानी कि यहाँ पर 1707 के बाद से इसमें कोई उद्भेदन नहीं हुआ है। जापानी द्वीप अपेक्षाकृत कम उम्र के हैं, परिणामस्वरूप यहाँ पर अक्सर कंपन होते रहते हैं। देखिए जापानी द्वीप जो है कम उम्र के हैं, कम उम्र के होने की वजह से यहाँ पर क्या है अधिकतर जो द्वीप हैं वो ज्वालामुखी क्रियाओं से प्रभावित हैं और ज्वालामुखी क्रियाओं से प्रभावित होने की वजह से इन पर अक्सर भूकंप वगैरह आते रहते हैं। मैदानी क्षेत्र यहाँ पर बहुत कम है। होन्सू के पूर्वी तट पर क्वांटो मैदान काफी महत्वपूर्ण है, यानी ये होन्सू द्वीप है और होन्सू का जो पूर्वी तट है ये वाला, तो यहाँ पर क्वांटो मैदान ये काफी ज्यादा फेमस है। जापान की तटरेखा लंबी परंतु पर्वतीय है। जैसा कि अभी हमने बताया था कि जापान की कुल भूमि के बहत्तर प्रतिशत भाग में पर्वत हैं, तो यहाँ की तटरेखा जो है लंबी है लेकिन पर्वतीय है। इसमें अनेक छोटे परंतु बहुत अच्छे पोताश्रय भी हैं, यानी यहाँ पर बहुत सारे जो हैं पोताश्रय पत्तन भी हैं यहाँ पर। होन्शू द्वीप पर ही जापान की औद्योगिक पेटी का विकास हुआ है। जैसा कि हम पढ़ चुके हैं कि होन्शू जो है जापान का सबसे बड़ा द्वीप है और इसी द्वीप पर जो है इंडस्ट्रियल एरिया डेवलप हुई है। इसी द्वीप पर जापान की राजधानी टोक्यो स्थित है। जैसा कि आप मैप में देख पा रहे हैं टोक्यो जो पूर्वी तरफ पड़ रही है और ये राजधानी भी इसी द्वीप पर पड़ती है। बीवा झील जापान की महत्वपूर्ण झील है और यह झील भी होन्शू द्वीप पर ही स्थित है। होन्शू द्वीप पर ही हिरोशिमा, ये वही शहर है जिसने द्वितीय विश्व युद्ध में परमाणु बम को झेला था। नागोया, योकोहामा, क्योटो और ओसाका शहर भी इसी पर स्थित है। जापान की सबसे बड़ी नदी सिनानो है। देखिए सिनानो रिवर ये बह रही है, तो सिनानो जो है जापान की सबसे बड़ी नदी है। जापान का नागासाकी शहर ये क्यूशू द्वीप पर स्थित है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये क्यूशू द्वीप है और क्यूशू द्वीप पर यही नागासाकी पड़ रहा है और नागासाकी के बारे में आप पढ़ चुके हैं, नागासाकी ने भी द्वितीय विश्व युद्ध में परमाणु बम को झेला था। अब बात करते हैं जापान की जलवायु और प्राकृतिक वनस्पति की। तो जापान मुख्यतः शीतोष्ण कटिबंध में स्थित है। अगर आप विश्व के मैप को उठाकर देखेंगे तो आप ये पाएंगे कि जापान की जो स्थिति है वो शीतोष्ण कटिबंध में पड़ती है। ठीक है, जापान जो है पूरा द्वीपीय देश है, इसके चारों ओर समुद्र भी है, तो समुद्र के समकारी प्रभाव का असर भी यहाँ की जलवायु पर पड़ता है।
इसकी जलवायु जो है साधारणतः मृदुल है। दक्षिणी भाग की अपेक्षा उत्तरी भाग अधिक ठंडा है। देखिए उत्तरी भाग में क्या है, उत्तरी भाग में यहाँ पर पूर्व की ओर से आने वाली जो ठंडी हवाएं हैं, रसिया के साइबेरिया की ओर से आने वाली जो ठंडी हवाएं हैं, वो उत्तर वाले पार्ट को प्रभावित करती हैं। इसी वजह से उत्तर वाला भाग जो है दक्षिण वाले भाग की तुलना में ज़्यादा ठंडा है। तो यहाँ पे वही बताया गया है कि पूर्वी साइबेरिया से आने वाली महाद्वीपीय वायु धाराएं यहाँ शीत ऋतु में मौसम को प्रभावित करती हैं। इनसे देश के उत्तरी और पश्चिमी भागों में भारी हिमपात और वर्षा होती है। यानी इस साइड से आने वाली जो साइबेरिया की ठंडी वायु धाराएं हैं, जब वो समुद्र के ऊपर से गुजरती हैं तो अपने साथ नमी को ग्रहण कर लेती हैं। तो उनसे क्या है, उनसे उत्तर वाले हिस्से में यानी इस साइड में और पश्चिम वाले हिस्से में यहाँ पर भारी वर्षा भी होती है और हिमपात भी होता है। ग्रीष्म ऋतु में दक्षिण पूर्व से आने वाली महासागरीय वायु धाराएं जापान के पूर्वी और दक्षिणी भागों में वर्षा करती हैं। यानी दक्षिण पूर्व से आने वाली जो महासागरीय जो वायुधाराएं हैं वो जापान के पूर्वी हिस्से में यानी इस साइड में और दक्षिणी हिस्से में यहाँ पे भारी वर्षा करती हैं। सितंबर के महीने में जापान के दक्षिण तट पर प्राय भयंकर उष्णकटिबंधीय तूफान आते हैं, जिन्हें टाइफून कहते हैं। यानी आपने चक्रवात का नाम सुना होगा, उन चक्रवातों को यहाँ पर टाइफून कहा जाता है, जो कि जापान के दक्षिणी तट पर उत्पन्न होते हैं, यानी इस साइड में यहाँ पर ही उत्पन्न होते हैं। ये तूफान जो है फिलीपींस सागर अथवा कैरोलिन द्वीपों के आसपास विकसित होते हैं। वार्षिक वर्षा यहाँ पर लगभग 100 सेंटीमीटर से 250 सेंटीमीटर के बीच में होती है। देखिए एक बार मैं फिर से स्पष्ट कर दे रहा हूँ, जापान के दक्षिण में यहाँ पर फिलीपाइंस ही पड़ता है, जापान के पूर्व में पैसिफिक ओशियन है, यहाँ पर पश्चिम की तरफ सी ऑफ जापान है और ऊपर जो है सी ऑफ ओखोत्स्क है। यहाँ पे बताया गया है कि जापान के पूर्वी तट पर क्यूरोसिबो जलधारा जो कि गर्म जलधारा है और ओयोशिबो जलधारा जो कि ठंडी जलधारा है, ये दोनों जलधाराएं आकर मिलती हैं। तो दोनों जलधाराओं के आकर मिलने की वजह से यहाँ पर क्या है, प्लैंकटन का विकास होता है। और जैसा कि आप लोग जानते हैं प्लैंकटन जो है मछलियों का भोजन होता है, इसी वजह से यहाँ पर बड़ी संख्या में मछलियाँ उपस्थित रहती हैं। तो ये जो स्थान है ये मछलियों को पकड़ने के लिए अनुकूल है। तो यही कारण है कि जापान के पूर्वी तट से बृहद स्तर पर मछलियाँ पकड़ी जाती हैं, ये बात यहाँ पे बताई गई है। प्राकृतिक संसाधन और आर्थिक क्रियाएं। देखिए जैसा कि हमने स्पष्ट कर दिया था कि जापान का जो बहत्तर प्रतिशत भाग है वो पर्वतीय है। तो पर्वतीय भाग होने की वजह से यहाँ पर वन संसाधन जो है प्रचुर मात्रा में है। तो यहाँ पर बताया गया कि वन संसाधनों के अतिरिक्त अन्य प्राकृतिक संसाधन यहाँ पर बहुत कम है। जापान का धरातल पर्वतीय और ऊबड़ खाबड़ है, इसी वजह से यहाँ पर कृषि योग्य भूमि अत्यंत सीमित है। तो जापान का अधिकांश क्षेत्र पर्वतीय होने से यहाँ की कुल उपलब्ध भूमि यानी चौदह फीसद भूमि पर ही खेती की जाती है। साथ ही पर्वतीय ढालों पर भी सीढ़ीदार खेती की जाती है। जापानी कृषकों के फार्म बहुत छोटे छोटे होते हैं, उनमें सघन कृषि की जाती है और कृषि करने के लिए आधुनिक तकनीक यानी कि मशीनी मशीनी जो फार्म उपकरण वगैरह हैं वो सब प्रयोग किए जाते हैं। चावल जो है, चावल जापान की मुख्य फसल है। कुल कृषि योग्य भूमि के लगभग आधे भाग पर यहाँ पर चावल उत्पन्न किया जाता है।
जापान में विभिन्न प्रकार के फल और सब्जियां जैसे मंदरिन, संतरा, सलाद, झरबेरी, ये भी इनकी भी खेती की जाती है। देखिए, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद जापान के लोगों की जो फूड हैबिट है उसमें परिवर्तन आया है। तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद यहाँ के लोगों ने जो वेस्टर्न कल्चर है, वेस्टर्न कल्चर की लाइफ स्टाइल है, उसको अडॉप्ट कर लिया है। तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद मांस, दुग्ध उत्पादों, चीनी, सब्जियों और फलों का उपभोग यहाँ पे बढ़ा है, जबकि चावल का उपभोग अब घट गया है। जापान के कुल क्षेत्रफल के लगभग दो तिहाई भाग पर वन है। वृक्षों की प्रजातियों में सबसे अधिक लोकप्रिय सगी तथा जापानी देवदार, हिनोकी अथवा जापानी साइप्रस और अकामासु अथवा जिसको जापानी लाल चीड़ कहा जाता है, ये प्रमुख हैं। देखिए, जापान की खनिज संपदा की बात करें तो जैसा कि हमने कई बार बताया है कि जापान दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जिसके पास खनिज संसाधन बिल्कुल नहीं है, और खनिज संसाधन है भी तो अत्यंत अल्प मात्रा में है। अधिकांश खनिज संसाधनों को जापान आयात करता है और बाद में प्रोसेस करके उसे निर्यात करता है। तो यहाँ पर वही चीज़ें बताई गई हैं कि जापान के पास वे सभी खनिज नहीं हैं जो आधुनिक औद्योगिक ढांचे को बनाए रखने के लिए आवश्यक हैं। जापान का मुख्य खनिज संसाधन कोयला है और कोयला भी यहाँ पर निम्न कोटि का है। जापान अधिकांश खनिज संसाधनों का आयात करता है, किंतु मशीनरी उद्योग में उन्नत तकनीक का प्रयोग कर अंतर्राष्ट्रीय बाजार में यह प्रमुख निर्यातक देशों में से एक है। देखिए, जापान ने क्या किया, जापान ने अपने यहाँ की जो भी पब्लिक है, अपने यहाँ के जो भी नागरिक हैं, उनकी शिक्षा पर, स्वास्थ्य पर, उनकी ट्रेनिंग वगैरह पर बहुत ज़्यादा खर्च किया और उन्हें जो है एक अच्छा ह्यूमन रिसोर्स में कन्वर्ट कर दिया। और इसी वजह से यहाँ के लोग जो है बहुत ज़्यादा डेवलप्ड हैं, टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में आगे हैं। तो जापान क्या करता है, अन्य देशों से चीज़ों को आयात करता है, बाद में अपने आप प्रोसेस करता है और फिर उसे निर्यात करता है। तो ऐसे करके दुनिया का सबसे विकसित देश ये बन पाया है। जापान अपनी ऊर्जा की आवश्यकता के पिचासी फीसदी भाग के लिए विदेशी स्रोतों पर निर्भर है। खनिज तेल, कोयला, प्राकृतिक गैस, आणविक ऊर्जा और जल विद्युत यहाँ की ऊर्जा के संसाधन हैं। ओसाका को जापान का मैनचेस्टर, देखिए मैनचेस्टर जो है ब्रिटेन का एक शहर है और मैनचेस्टर जो है अपने कपड़ा उद्योग के लिए काफ़ी फेमस रहा है। और नागोया को जापान का डेट्रॉइट, डेट्रॉइट जो है यूएसए का एक शहर है जो कि वाहन उद्योग के लिए फेमस है। और जापान का ब्रेडफोर्ड, ब्रेडफोर्ड शहर जो है अपनी हेरिटेज के लिए काफ़ी फेमस है। तो यहाँ पे बताया गया कि ओसाका को जापान का मैनचेस्टर और नागोया को जापान का डेट्रॉइट एवं जापान का ब्रेडफोर्ड कहा जाता है। जापान के प्रमुख बंदरगाहों की बात करें तो योकोहामा, कोबे, नगोया और ओसाका यहाँ के प्रमुख बंदरगाह हैं। क्योटो जापान की पुरानी राजधानी है। इसके साथ साथ यह हस्तकला उद्योग के लिए भी काफ़ी फेमस है। देखिए, जापान की बात करें तो जापान दुनिया का एकमात्र ऐसा देश है जिसकी तीन चौथाई से अधिक जनसंख्या जो है नगरीय है। कुल नगरीय जनसंख्या का लगभग साठ फीसदी भाग टोक्यो में, योकोहामा में, ओसाका, नागोया और किताक्यूशु जैसे प्रमुख महानगरों में केंद्रित है। यहाँ पे बताया गया है कि सन उन्नीस सौ सैंतालीस में यहाँ की महिलाओं को समान कानूनी अधिकार मिले हैं। उसके बाद से यहाँ के पितृसत्तात्मक समाज का रुख जो है वो बदल गया है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। आप लोग इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए आज के लिए इतना ही। Thanks for watching. जय हिंद।